फ्रेंड्स नमस्कार, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, आज मैं आपके सामने एक और बहुत बड़ी न्यूज़, बहुत बड़ी खुशखबरी आपके सामने लेके आया हूँ। और वो आई है फ्रांस से, यानी यूनेस्को, जिसका मैंने आपको बताया था दो दिन पहले कि हमारे देश का telangana का रुद्रेश्वर या रामप्पा मंदिर जो था वो विश्व का या इंडिया में थर्टी नाइन्थ उनतालीसवां विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया था। आज एक और ऐसी न्यूज़ है, आज भारत के चालीसवें धरोहर को स्थान मिला है और वो है गुजरात का धोलावीरा शहर। देखिए, ये सिंधु सभ्यता का शहर है और ये बहुत बड़ी न्यूज़ है। देखिए, अगर आप ये देख पा रहे हैं तो ये है यूनेस्को ने गुजरात में स्थित धोलावीरा एक हड़प्पा शहर को विश्व धरोहर का दर्जा दिया। तो ये एक बहुत बड़ी बात है। और देखिए इसमें क्या चीज़ सबसे इम्पोर्टेंट है, ये जो है तेरहवीं सदी का है। यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में चालीस वहाँ जो शामिल शामिल हुआ है वो है आपका धोलावीरा। तो इसकी जो है जी किशन रेड्डी, उन्होंने ये अपना ट्वीट किया है। लेकिन अब हम जानते हैं एक्चुअली गुजरात में टोटल चार हो गए हैं हेरिटेज सेंटर्स, हेरिटेज साइट्स अपनी। देखिए, एक तो है चंपानेर, दूसरा है पाटन में स्थित रानी की बाव और तीसरा है ऐतिहासिक शहर अहमदाबाद। तो अब जो चौथा है हमारा धोलावीरा, जिसको हड़प्पा संस्कृति के तहत जो बाल बोलते हैं कि हड़प्पा में जो भारत में स्थित है, ये सबसे बड़ा शहर या सबसे बड़ा क्षेत्रफल था इसका। तो इसको यहाँ पे शामिल करने के लिए इसका कंपटीशन था। देखिए, ईरान में एक हवा रामन है, उससे जापान के जोमोन से, जॉर्डन के एस साल्ट और फ्रांस में नाइस से इसका कंपटीशन था। तो इन सबको पछाड़ते हुए जो धोलावीरा है ये जीत गया है विश्व धरोहर का स्टेटस। ये कहाँ है? देखिए गुजरात में, यहाँ पे आपका धोलावीरा है। अब एक्चुअली जानना चाहेंगे आप सब लोग कि धोलावीरा क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा हमें पता होना चाहिए। तो धोलावीरा भारत के गुजरात राज्य के कच्छ जिले की भचाऊ तालुका में, देखिए भचाऊ तहसील है वहाँ पर, एक वहाँ का पुरातत्व स्थल है। इसकी खोज जगपति जोशी ने 1967-68 में की थी, लेकिन इसका विस्तृत जो उत्खनन हुआ था, मेन जो खुदाई हुई थी वो उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में की गई थी। देखिए यहाँ की जो अपना धोलावीरा है ये एक सिंधु सिंधु सभ्यता का शहर है, जैसे मैंने आपको बताया। और जो इसके अंदर जो मेन नगरों की संख्या थी वो छः थी। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, चन्हूदड़ो, बनवाली एंड लोथल। तो ये जो अभी आप जो बात कर रहे हैं धोलावीरा, तो इन धोलावीरा के बारे में देखिए क्या, ये पाँच हज़ार साल पहले विश्व के सबसे व्यस्त महानगर में गिना जाता था। यानी पाँच हज़ार साल पहले अगर मैं बात करूं तो सबसे जो बिजी महानगर था वो धोलावीरा हुआ करता था, क्योंकि ये समुद्र के किनारे था। तो जो भी आयात या जो भी कोई इस टाइप की चीज़ें होती थी वो समुद्र के किनारे वहाँ से होती थी।
यह सिंधु सभ्यता का सबसे सुंदर नगर था। जल संग्रहण के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं और अच्छी जल प्रबंधन की प्रणाली भी यहाँ पे मिली है। देखिए यहाँ का क्या है, एक बहुत बड़ा जलाशय मिला है, विशाल जलाशय, जिसकी क्षमता लगभग लगभग ढाई लाख हजार घन मीटर पानी उसमें आ सकता था और उसके नीचे जाने के लिए बाकायदा सीढ़ी वगैरह बनी हुई थी। अब जो वहाँ का नगर जो था वो आयताकार था और इस नगर को तीन भागों में डिवाइड किया गया था। जो आप देख रहे हैं ये पश्चिमी टीला, यानी ये किला था। यहाँ पे राजा महाराजा यानी बड़े लोग जो भी रहते थे वो यहाँ पे रहते थे। सबसे नीचा यहाँ पे जो भी छोटे लोग या बोल सकते हो एक निम्न जो परिवार के लोग थे वो यहाँ पे रहते थे। और एक ये मध्यम नगर जो है, इस नगर की जो किलाबंदी भी थी अपनी अलग से। तो ये तीन भाग में डिवाइड था, किला, मध्य नगर और निम्न नगर। देखिए आप देख पा रहे हो तो यहाँ पे एक किले और मध्य नगर के बीच में एक अलग से कुछ आपको ये दिखाई दे रहा होगा। देखिए यहाँ पे बताया जा रहा है कि ये स्टेडियम हुआ करता था, इसके चारों तरफ बैठने के लिए सीढ़ियाँ वगैरह सब बनाई हुई हैं। तो यानी उस टाइम पे पाँच हज़ार साल पहले ये सब चीज़ें हुआ करती थी। ये देखिए पानी और नीचे जाने के लिए सीढ़ियाँ। धोलावीरा नगर के दुर्ग भाग और मध्यम भाग के मध्य 283 इंटू फोर्टी सेवन मीटर की एक भव्य इमारत के अवशेष मिले हैं। इसे स्टेडियम बताया गया है, जिसके चारों ओर दर्शकों को बैठने के लिए सीढ़ियाँ भी बनी हुई हैं। और जो पूर्वी टीला जो मैंने बताया था आपको, बिल्कुल लेफ्ट साइड में, राइट साइड में बिल्कुल जो मतलब जो वहाँ के नॉर्मल लोग थे उनके लिए था, से बांध और तालाब के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। बीस तालाब के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। इनके साथ साथ धोलावीरा में दो नहरों के साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं। यहाँ से पोलिश युक्त पाषाण खंड भी मिले हैं, जिनसे विदित होता है कि पत्थर पर चमक लाने की कला उस टाइम पे वहाँ पे अवेलेबल थी, यानी पत्थरों पर पॉलिश की हुई ऐसे पत्थर भी वहाँ से प्राप्त हुए हैं। धोलावीरा से सिंधु लिपि के सफ़ेद खड़िया मिट्टी से बने दस बड़े अक्षरों में लिखे एक बड़े अभिलेख पट की छाप मिली है। यह संभवतः विश्व के प्रथम सूचना पट का प्रमाण है। देखिए जैसे मैंने आपको बताया कि क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से भारत सैंधव स्थलों में, यानी सिंधु सभ्यता के जितने स्थल भारत में हैं उसमें ये सबसे बड़ा नगर था। तो देखिए एक भारत के लिए इतनी बड़ी खुशखबरी कि इस ही आपकी जो फोर्टी फोर्थ यहाँ मीटिंग चल रही है उसमें दो भारतीय स्थानों को ये दर्जा दिया गया है। थर्टी नाइन्थवा जो स्थान था भारत की तरफ से वो मिला था रमप्पा टेम्पल telangana को, और जो अभी धोलावीरा जो हड़प्पा की सभ्यता का एक हमारा सबसे बड़ा शहर था, सबसे सुंदर शहर था, जिसका आप बोल सकते हैं कि जो जलाशय है वो यहाँ का मेन था, तो उसको भारत की तरफ से ये दर्जा मिला है और देश में एक खुशी का माहौल चारों तरफ फैला हुआ है। तो ये थी आज की न्यूज़, आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। आपसे फिर मिलेंगे किसी ऐसी वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।